इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं स्वर्गीय श्रीमान सेठ माणिकलाल उगरचंद शाह एवं स्वर्गीय श्रीमती विमल श्री माणिकलाल शाह की पुण्य स्मृति में पुत्र पुत्रवधू पौत्र पौत्री बेटी दामाद एवं समस्त शाह परिवार।
ओम नमः सिद्धेभ्यः। कीर्त्या महत्या भुवि वर्धमानं त्वं वर्धमानं स्तुतिगोचरत्वं निनीषमास्मो वयमद्वीरं विशीर्ण दोषाशय पाशबन्धं विशीर्ण दोषाशय पाशबन्धम। पंच परमेष्टि भगवान की जय। परम पूज्य आचार्य भगवंत गुरुवर विशुद्ध सागर जी मुनि महाराज की, परम पूज्य मुनि श्री सुप्रभ सागर जी महाराज की, तीन कम नौ करोड़ मुनिराजों की। समीचीन विकल्पों का सम्यक समाधान, सम्यक ज्ञान की ऐसी अनूठी विधा जिसके माध्यम से हम सभी प्रतिदिन अनेकानेक उन समीचीन विकल्पों का सम्यक समाधान प्राप्त करते हैं जो विकल्प हमारे ही मन के होते हैं, और उन मन के विकल्पों का सम्यक समाधान वह भी आगम के परिप्रेक्ष्य में परम पूज्य आचार्य भगवंत गुरुवर विशुद्ध सागर जी महाराज की महती अनुकंपा और परम पूज्य मनीष श्री सुप्रभ सागर जी महाराज के मुखारबिंदु से हम सभी को प्राप्त होता है, और वही सम्यक समाधान हमारे आत्मकल्याण के मार्ग को खोलने वाला होता है, क्योंकि जब तक विकल्प है तब तक संसार है, और जहाँ विकल्पों का अभाव होता है वही आत्मा का वास्तविक सुख है। ऐसे उस आत्म सुख की प्राप्ति का एकमात्र कार्यकारी उपाय समीचीन विकल्पों का सम्यक समाधान प्रारंभ करते हैं। और आज के पहले विकल्प के लिए ललितपुर उत्तर प्रदेश से पंडित सुनील जैन संचय महाराष्ट्र के श्री चरणों में कोटि कोटि नमोस्तु निवेदित करते हुए अपना समीचीन विकल्प रख रहे हैं कि महाराज जी, सिंह निष्किरण व्रत का जैन दर्शन के परिप्रेक्ष्य में क्या महत्व है? एक व्रत अधिकतम कितने दिन का हो सकता है? हमारे समीचीन विकल्प का सम्यक समाधान करते हुए हमारा मार्गदर्शन करने की अनुकंपा करें। नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु।
ओम नमः सिद्धम। परम पूज्य आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्ध सागर जी महाराज की आगम में व्रत आदि की बहुत सारी विधियाँ आचार्य भगवंतों ने प्रदान की है। उस विधियों के और उन व्रतों के नामों के अनुसार जैन दर्शन में बहुत सारी महत्ता, विशेषता भी समय समय पर स्थान स्थान पर आचार्य भगवंतों ने बताने का प्रयास किया। जैन दर्शन के परिप्रेक्ष्य में सिंह निष्क्रीडित व्रत एक सर्वश्रेष्ठ, सर्वोत्कृष्ट व्रत कहा जाता है, जिसके माध्यम से जीव अपने उस सर्वोच्च साधना के स्थान पर, शिखर पर पहुंचता है। सिंह जैसे जंगल में क्रीड़ा करता है, उस क्रीड़ा को ही यहाँ परिप्रेक्ष्य में लक्ष्य में लेते हुए आचार्य भगवंत ने ये सिंह निष्क्रीडित व्रत कहा है। जैसे सिंह चलते समय दो कदम आगे बढ़ता है, पुनः एक कदम पीछे आता है, पुनः आगे बढ़ता है, पुनः कुछ कदम पीछे आता है, ऐसे क्रीड़ा करते करते ही वह सिंह वन में क्रीड़ा करता है, वन में गमन करता है और उसी को लक्षित करते हुए वह व्रत का नाम भी उस विधि के अनुसार, सिंह के क्रीड़ा के अनुसार ही सिंह निष्क्रीडित इस प्रकार से लिखा गया। जैसे इस सिंहनित सिंह निष्क्रीडित व्रत में जो तीन प्रकार उत्तम, मध्यम और जघन्य कहे गए हैं, इन तीन प्रकारों के परिप्रेक्ष्य में ये व्यवस्था विशेष समझने योग्य होती है कि आ, माना कि चाहे जघन्य हो चाहे उत्कृष्ट हो, ये विधि इस प्रकार से होती है कि एक उपवास एक आहार, दो उपवास एक आहार, तीन उपवास एक आहार, चार उपवास एक आहार, ऐसे क्रम क्रम से उन उपवासों की संख्या बढ़ाते हुए वह बढ़ाना कम करना, बढ़ाना कम करना, ये क्रम इस सिंहनिष्क्रीडित व्रत में चलता है। जैसे एक उपवास के बाद एक आहार, एक आहार के बाद पुनः एक, दो उपवास एक आहार, पुनः एक उपवास एक आहार, ऐसे कम ज़्यादा आगे पीछे आगे पीछे करते हुए इस संख्या को निर्धारित किया जाता है। जो उत्कृष्ट सिंहनिष्क्रीडित व्रत होता है वह पाँच सौ छप्पन उपवासों का कहा जाता है और उन पाँच सौ छप्पन उपवासों में मात्र पैंसठ ही दिन उपवास होते हैं। मतलब कुल उत्कृष्ट सिंहनिष्क्रित व्रत का समय पाँच सौ छप्पन दिनों का होता है, उसमें से मात्र पैंसठ दिन आहार होते हैं, अन्य दिनों में उपवास ग्रहण किया जाता है। मध्यम व्रत इस विषय में, इसके परिप्रेक्ष्य में आचार्य भगवान कहते हैं कि एक सौ अस्सी दिनों का ये व्रत हुआ करता है और उन एक सौ अस्सी दिनों में पैंतीस दिन मात्र आहार, शेष दिन उपवास ग्रहण किए जाते हैं। जैसे सिंह की क्रीड़ा होती है, एक कदम आगे बढ़ना, दो फिर दो कदम आगे बढ़ना, फिर एक कदम पीछे आना, ऐसे कम अधिक कम अधिक करते हुए ही ये श्रृंखला आगे बढ़ती। जघन्य रूप से अस्सी उपवासों के माध्यम से या अस्सी दिनों के माध्यम से भी यह व्रत संपन्न किया जाता है। इसमें मात्र 20 दिन के आहार होते हैं, 20 आहार और 60 उपवास वहाँ पर किए जाते हैं। तो ये विशेष सर्वश्रेष्ठ ऐसा व्रत श्रावक और साधु की परिप्रेक्ष्य में कहा जाता है, क्योंकि आ, ऐसा कार्य करना बहुत विरले ही पुण्यात्मा का ही पुरुषार्थ भूत साध्य हो सकता है, क्योंकि लगातार उपवास करना फिर भी संभव है, पर एक दो बढ़ना, पुनः पीछे आना, पुनः आगे बढ़ना, ये कार्य इस व्रत में होने से ये तीनों प्रकार से इसकी विधि आगम में आचार्य भगवंतों ने लिखी है। पाँच सौ छप्पन दिन का उत्कृष्ट होता है, एक सौ अस्सी दिन का मध्यम हुआ करता है और मात्र अस्सी दिनों का जघन्य रूप से हुआ करता है। ये इस सिंहनिष्कृत व्रत की विधि से उनकी अधिकतम और कम से कम दिनों की व्यवस्था, जो कि जैन दर्शन के परिप्रेक्ष्य में बहुत महत्वशील सर्वोत्कृष्ट व्रत कहा जाता है। इस पंचम काल में जो इन व्रतों को करते हैं वह विशेष तपस्वी के नाम से जाने जाते हैं। वर्तमान में आचार्य भगवंत के संघ में मुनि आराध्य सागर जी ने इस उत्कृष्ट सिंहनिष्कृत व्रत को उज्जैन नगरी में कुछ ही महीने पहले, कुछ ही दिन पहले संपन्न किया। उन्होंने जघन्य, मध्यम और उत्कृष्ट तीनों प्रकार से इन व्रतों को किया। ऐसे अनेकानेक साधु आर्यिका वर्तमान में भी है जिन्होंने इन व्रतों का आलंबन लेते हुए अपने चारित्र को वृद्धिंगत करने का प्रयास किया। यही आपके लिए सम्यक समाधान।
श्रीमती सीमा जैन, टीकमगढ़, मध्य प्रदेश से महाराज श्री के चरणों में बारंबार नमोस्तु निवेदित करते हुए अपना समीचीन विकल्प रख रहे हैं कि महाराज जी, क्या संसारी जीव ऊर्ध्वगमन ही करता है? हमारे समीचीन विकल्प का सम्यक समाधान करने की अनुकंपा करें। नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु।
संसारी जीवों का मात्र ऊर्ध्वगमन ही नहीं होता, अपितु संसारी जीवों का ऊर्ध्वगमन, अधोगमन और तिर्यक गमन सभी प्रकार से हो सकता है। जैसा जीव का पुरुषार्थ होता है, यानी जो अगली गति को प्राप्त करने वाला जीव होता है, उस गति के अनुसार ही जीव का, संसारी जीव का गमन कहा जाता है। इस विषय में आचार्य भगवंत उमास्वामी कहते हैं अनुश्रेणी गति, यानी जो आकाश के प्रदेशों की पंक्ति जो श्रेणीबद्ध हुआ करती है, उस श्रेणी के अनुसार ही जीवों का गमन होता है, चाहे वह ऊर्ध्वगमन करे, अधोगमन करे या तिर्यक गमन करे। माना कि कोई मनुष्य तिर्यंच बन रहा है तो उसका तिर्यक गमन कहा जाता है, कोई मनुष्य देव बन रहा है तो उसका ऊर्ध्वगमन होता है, और कोई मनुष्य नारकी बन रहा है तो उसका अधोगमन कहा जाता है। नारकी जीव भी जब मध्यलोक में मनुष्य तिर्यंच आदि बनने के लिए जन्म लेता है तो उसका भी गमन, उसकी भी गति ऊर्ध्व रूप से ही स्वीकार की जाती। पर सभी संसारी जीवों का गमन ऊर्ध्व रूप नहीं होता। कुछ जो अपने गति के अनुसार अवस्था को प्राप्त करते हैं, वही उस संसारी अवस्था में ऊर्ध्वगमन करते हैं। जो मुक्त जीव होते हैं, उन मुक्त जीवों का तो नियम से नियम से ऊर्ध्वगमन ही होता है, पर संसारी जीवों का, सभी संसारी जीवों का ऊर्ध्वगमन हो बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। जैसा उनका अगले आयुबंध का कार्य हुआ करता है या जहां उन्होंने आयुबंध गतिबंध प्राप्त कर लिया है, ऐसे उस अवस्था विशेष के निमित्त से ही उनका वैसा गमन होता है। इसलिए सभी संसारी जीवों का ऊर्ध्वगमन ही हो जरूरी नहीं है। ऊर्ध्वगमन, अधोगमन या तिर्यक गमन भी संसारी जीव करते हैं, मात्र मुक्त जीवों का ही ऊर्ध्वगमन होता है, वह भी उनके स्वभाव से। यही आपके लिए सम्यक समाधान।
संतोष कुमार जैन विदिशा मध्य प्रदेश से महाराज श्री के चरणों में बारंबार नमोस्तु निवेदित करते हुए कह रहे हैं कि महाराज जी, पहले पूजा करना और बाद में अभिषेक करना, करने से क्या पूजा का फल नहीं मिलता? हमारे समीचीन विकल्प का सम्यक समाधान करने की अनुकंपा करें। नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु।
भगवान जिनेंद्र की जो पूजा होती है वह वास्तव में क्रम से ही करने की आवश्यकता। पूजा का अर्थ मात्र एक थाली से दूसरे थाली में द्रव्य समर्पित करना इतना ही नहीं है, अपितु जो पूजा के अंग बताए गए हैं उन पूरे अंगों को व्यवस्थित क्रम से ही करने की आवश्यकता है। बिना भगवान का प्रक्षाल, बिना भगवान के अभिषेक के आ, कायदे से भगवान की पूजा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जो क्रम उस पूजा अभिषेक के निमित्त से कहा है उस क्रम से ही जीवों को कार्य करने की आवश्यकता है। पहले अभिषेक करना, फिर शांति धारा करना और फिर उसके उपरांत पूजा, पूजा का विसर्जन आदि, यह सामान्य रूप से क्रम कहा जाता है। रही बात उसके फल की, चाहे क्रम अक्रम हो, पूजा, अभिषेक, शांति धारा आदि का फल तो बराबर मिलेगा, पर जिस क्रम से उसका उल्लेख आगम ग्रंथों में प्राप्त होता है उस क्रम से ही भावों की विशुद्धि के साथ अगर कार्य किया जाता है तो उसका विशेष फल मिलता है। माना कि किसी विषमता के कारण आ, कोई व्यक्ति आ, पूजा करने के बाद अभिषेक कर रहा है, किसी को कहीं जल्दी जाना है और वेदी पर निर्धारित समय पे अभिषेक होता है, उसके पहले उसने पूजा कर ली और फिर अभिषेक कर लिया, तो उस विषमता के दिनों में उसे कोई दोष नहीं है, पर उसे रूटीन बनाते हुए पहले पूजा कर लेना फिर अभिषेक करना ये उचित नहीं है। क्वचित कदाचित किन्हीं कारणों से आ, उसमें आगे पीछे अंतर पड़ रहा है, कुछ और भी बहुत सारी बड़ी समस्या विषमताएं सामने है, तो इस निमित्त से तो पूजा के बाद अभिषेक करना, शांतिधारा के बाद में अभिषेक, अभिषेक के बाद पुनः अर्घ्य आदि, ये क्रम का अक्रम होना फिर भी संभव है। पर मैं पुनः कह दूं, इसे एक रूटीन बना के प्रतिदिन के भांति वही करना उचित नहीं है, क्योंकि जो जैसा क्रम कहा है उस क्रम से कहे हुए कार्य का ही विशेष फल श्रावकों को मिलता है। ये पुनः समझे कि अगर क्रम का उल्लंघन हो जाए तो किसी भी प्रकार से उससे पाप नहीं लगने वाला, ना उससे कोई दोष होने वाला है, पर जो उत्कृष्ट फल पूजा का मिलने वाला था क्रम से वही श्रेष्ठतम हुआ करता है। क्योंकि अक्सर ये भी देखने में आता है, कुछ लोग पूजा करते समय स्थापना नहीं करना चाहते या ठोने में स्थापना नहीं करते, तो वह उसका क्रम का उल्लंघन करते हुए सीधा, सीधे पूजा प्रारंभ करते हैं। कोई अभिषेक शांतिधारा किए बिना, देखे बिना ही मात्र शर्ट पैंट में ही पूजा आदि करना प्रारंभ कर चुके हैं। तो ये जितनी भी विसंगति है, उन विसंगतियों को दूर करते हुए पहले आगम की व्यवस्था को समझे और साथ में ये भी बात ध्यान रखें कि ये सभी कार्य भले ही क्रम से कहे हैं, पर आत्मा की विशुद्धि के लिए, परिणामों की शांति के लिए ही कहे गए हैं। अगर इन्हीं बातों को लेकर संक्लेश परिणाम हो रहा है, क्रम को लेकर आ, किसी वेदी विशेष, किसी स्थान विशेष के निमित्त से, तो वह नियम से नियम से दोषपूर्ण ही होगा और पुण्य के जगह वह अवश्य ही पाप का ही फल देने वाला हो सकता है। इसलिए ये विशेष विशेष बात यहाँ समझे कि पूजा के बाद अभिषेक करने में पाप नहीं लगता, विशेष फल पूजा के पहले अभिषेक शांति धारा क्रम से करने का मिलता है, वह विशेष फल आपको नहीं मिलेगा। यही आपके लिए सम्यक समाधान।
श्रीमती लता जैन विदिशा मध्य प्रदेश से महाराज श्री के चरणों में बारंबार नमोस्तु निवेदित करते हुए अपना समीचीन प्रश्न रख रहे हैं कि महाराज जी, रत्नत्रय व्रत तीन साल करना चाहिए या तेरह साल करना चाहिए, और तीनों की पूजा एक साथ करना चाहिए या अलग-अलग? हमारे समीचीन विकल्प का सम्यक समाधान करने की अनुकंपा करें। नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु।
जैसे कि आ, मैंने प्रारंभ में ही कहा कि आचार्य भगवंतों ने व्रतों की अनेकानेक विधियों का वर्णन आगम में किया है। उसी परिप्रेक्ष्य में रत्नत्रय के व्रत के विषय में भी आपको समझने की आवश्यकता है। रत्नत्रय व्रत उत्कृष्ट रूप से तेरह वर्ष भी किया जा सकता है या तीन वर्ष जा सकता है, क्योंकि जिसकी जैसी परिकल्पना है वैसा अधिक अधिक कल फल प्राप्त करने के लिए जीव अधिक अधिक कार्य करते। पर जहाँ तक उस रत्नत्रय व्रत के विषय में हमने पढ़ा है, उस व्रत के और उस विधि के अनुसार रत्नत्रय व्रत तीन वर्ष तीनों पखवाड़ों में करने की आवश्यकता है। जैसे paryushan के अंतिम दो दिनों से लेकर वह और एक अधिक दिन तक वह रत्नत्रय व्रत हुआ करता है। तो वर्ष में तीन बार paryushan पर्व आते हैं, तो उन तीनों वर्षों के मतलब वर्ष के तीनों पखवाड़ों में तीनों दशलक्षण में उस व्रत को करना अनिवार्य ही हुआ करता है और वह कम से कम तीन वर्ष तो करना परम परम आवश्यक हुआ करता है। क्योंकि आ, कुछ लोगों का ये सोचना है चारित्र तेरह प्रकार का होता है, इसलिए वह तेरह प्रकार तेरह वर्ष करना चाहिए, पर रत्नत्रय तीन ही रूप है, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र। इस परिप्रेक्ष्य में ये अवश्य निर्णय करे कि रत्नत्रय व्रत तीन वर्ष तक और तीन वर्ष तक तीनों पखवाड़े मतलब तीनों paryushan के समय में आपको करने की आवश्यकता है। और ये भी अवश्य ध्यान रखें कि उसकी जो पूजाएं हैं वह मात्र एक बार नहीं, अपितु जैसे आप महार्घ में पढ़ते होंगे त्रिकाल पूजा, त्रिकाल वंदना, करे करावे, भावना भावे, तो उसी परिप्रेक्ष्य में ये रत्नत्रय के व्रत की पूजा भी दिन में तीन बार विधिपूर्वक करने की आवश्यकता है। और मात्र तीन बार ही नहीं, वर्ष में तीन बार ही नहीं, अपितु तीनों की एक साथ ही पूजा करने की आवश्यकता है। बहुत सारे लोग paryushan के भी दिनों में यही कार्य करते हैं कि जिस दिन जो व्रत या जो दिन होता है, उत्तम मार्दव के दिन मात्र उत्तम क्षमा और मार्दव की ही पूजा कर ली, अन्य अर्घ चढ़ा लिया या मात्र जयमाला पढ़ ली, तो ये कार्य उचित नहीं है। पूरा जब व्रत अखंड रूप से एक है, तीन दिन होता है, तीन वर्ष तीन बार तीन बार पूजा आदि रूप होता है, तो पूर्ण पूजा के साथ ही, मतलब तीनों पूजाओं के साथ ही करने की आवश्यकता है। रत्नत्रय कभी भी पृथक पृथक रूप से नहीं होता। सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र, इन तीनों का मिलाप ही रत्नत्रय कहा जाता है। तो तीनों को एक साथ लेते हुए ही उनकी पूजाओं को करना, यानी एक साथ सम्यक दर्शन, यानी पहले दिन रत्नत्रय के व्रत के पहले दिन भी तीनों पूजा, दूसरे दिन भी तीनों पूजा और तीसरे दिन भी तीनों पूजा करके ही उस व्रत को करना चाहिए। और मात्र व्रत करने से काम नहीं बनेगा, उसका उद्यापन भी विधिवत करने की आवश्यकता है। जितना विधिवत उन व्रतों को आ, करेंगे उतना ही विशेष विशेष फल भी आपको प्राप्त हो सकता है। इसलिए संक्षेप में रत्नत्रय व्रत कम से कम तीन वर्ष, तीन बार वर्ष में और दिन में तीनों दिन तीनों पूजाओं को करते हुए ही करना श्रेष्ठतम विधि है। यही आपके लिए सम्यक समाधान।
मोहित जैन सागर मध्य प्रदेश से महाराज श्री के चरणों में बारंबार नमोस्तु निवेदित करते हुए अपना समीचीन विकल्प रख रहे हैं कि महाराज जी, पंचामृत अभिषेक की पद्धति कहाँ से प्रारंभ हुई, आगम में इसका वर्णन कहाँ मिलता है? हमारे समीचीन विकल्प का सम्यक समाधान करते हुए हमारा मार्गदर्शन करने की अनुकंपा करें। नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु।
तात्कालिक व्यवस्था, वर्तमान की परंपरा और आगम परंपरा, इन दोनों में सर्वश्रेष्ठ आगम की परंपरा हुआ करती है। भले ही व्यक्ति आगम की परंपरा को प्राप्त कर पाए नहीं कर पाए, पर किसी भी प्रकार से आगम की व्यवस्था को, आगम में उल्लेखित उन परंपराओं को, पद्धतियों को जीव नकार नहीं सकता, धुतकार नहीं सकता। करना नहीं करना ये जीव की व्यक्तिगत चारित्र मोहनी की दशा हो सकती है, पर जो आगम में लिखा है उसे मानना ही नहीं, ये सम्यक रहित दशा हुआ करती। क्योंकि कई स्थानों की परंपराएँ, क्षेत्रीय परंपराएँ, वर्तमान की सामाजिक परंपराएँ बहुत भिन्न भिन्न तरीके से देखने में आ रही है, पर परम सत्य आगम के परिप्रेक्ष्य में यही समझना कि किसी भी प्रकार से ये पंचामृत अभिषेक की व्यवस्था तात्कालिक नहीं है, अपितु आगम प्रमाणों से उसे त्रैकालिक रूप से ही स्वीकार करने की आवश्यकता है। भले ही कई क्षेत्रों में ये परंपरा वर्तमान में लुप्त हो रही है, पर अनेकानेक प्राचीन ग्रंथों के परिप्रेक्ष्य में इसकी व्यवस्था को समझने की आवश्यकता है। आगम ग्रंथों में प्राकृत भाव संग्रह इस ग्रंथ के माध्यम से आचार्य भगवंतों ने इस अभिषेक का वर्णन किया है। मात्र इतना ही नहीं, अपितु पद्म पुराण जो प्रथमानुयोग का सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ कहा जाता है, उस पद्म पुराण में भी आचार्य रविसेन महाराज ने उस एक एक अभिषेक का फल बताते हुए कहा है कि दूध के अभिषेक का क्या फल मिलता है, किसके अभिषेक का क्या फल मिलता है। इसलिए ये आगम की व्यवस्था को आगम की व्यवस्था समझते हुए स्वीकार तो करना ही होगा, भले ही कर पाए नहीं कर पाए। क्षेत्रीय लोक, जनपद सत्य आदि की व्यवस्था भिन्न होते हुए भी आगम की पद्धति को पहले आगम की पद्धति ही मानना होगा। ये कहीं भी प्रारंभ नहीं हुई है, पर यह भी ध्यान रखें, ये जो अभिषेक की व्यवस्था आगम में आचार्यों ने बताई है वह पूर्ण रूप से शुद्धि का ध्यान रखते हुए ही करने की आवश्यकता है। जैसे एक श्रावक वर्तमान में मुनिराजों को शुद्ध भोजन बनाते हुए आहार करवाता है, बिल्कुल ऐसे ही शुद्ध द्रव्य का वह पुरुषार्थ करते हुए, मतलब शुद्ध द्रव्य को ही ग्रहण करते हुए ये अभिषेक की पद्धति को प्राप्त करने की, समझने की आवश्यकता है। वर्तमान में बहुत सारे स्थानों पर मात्र एक संप्रदाय, एक पंथ को लेकर ये जो व्यवस्था की जाती है वह आगम के अनुकूल समझ में नहीं आती, क्योंकि उतनी शुद्धि का ध्यान वहाँ नहीं रखा जाता। शुद्धि के साथ अगर ये किया जाता है तो उसमें आगम के परिप्रेक्ष्य में कोई दोष नहीं है। वर्तमान में भी बहुत सारे ऐसे उत्तर भारत के स्थान हैं जहां आज भी कुछ विशेष दिनों में, जैसे अनंत चतुर्दशी आदि दिनों में दूध के धारे होना, खज्जा पपड़िया चढ़ना, ऐसे अनेक कार्य होते हुए देखने में आते हैं। इसलिए ये साक्षात प्रमाणित है कि कुछ वर्ष पूर्व ये सब कुछ पूरे भारत में होता था। ये कोई तात्कालिक पद्धति नहीं है, ये आगम के परिप्रेक्ष्य में बहुत प्राचीन पद्धति है।
जिसका कई सारे आचार्य भगवंतों ने दृष्टांत देते हुए बहुत अच्छे से स्पष्टीकरण के साथ बहुत बहुत विशेष रूप से अनुकरण करने का भी मार्गदर्शन किया है। पर मैं तो यही कहना चाहता हूँ, आप कर पाए नहीं कर पाए, क्षेत्रीय परंपरा, मर्यादा आदि का ध्यान रखते हुए ही इसको अमल में लाने का पुरुषार्थ करें। पर यह भी ध्यान रखें कि करना नहीं करना भिन्न विषय है, पर मानना तो आगम की एक एक पंक्ति एक एक शब्द को ही है। इसलिए आगम के ग्रंथों के परिप्रेक्ष्य में आचार्य भगवंतों की अपेक्षा से ये कोई वर्तमान की परंपरा पद्धति नहीं है, अपितु प्राचीन पद्धति को प्राचीन समझते हुए कम से कम श्रद्धा का विषय बनाए, हमारे सम्यक दर्शन को सुरक्षित करने का प्रयास करें। सम्यक चारित्र में भले ही दोष लगे, क्रियाओं में हम नहीं ला पाए, जनपद सत्य को स्वीकार करते हुए, पर आगम के सत्य को आगम सत्य स्वीकार करते हुए उसका उसे श्रद्धा का विषय बनाना आपके लिए परम आवश्यक है। ये तात्कालिक नहीं अपितु आगम के परिप्रेक्ष्य में त्रैकालिक पद्धति चल रही है। यही आपके लिए सम्यक समाधान।
श्रीमती मैना जैन, चिरगांव, उत्तर प्रदेश से।
सुप्रभ सागर महाराज जी को नमोस्तु नमोस्तु। मेरा प्रश्न यह है कि सामायिक के पहले प्रतिक्रमण करना चाहिए या बाद में करना चाहिए?
दिन भर में या रात भर में लगे हुए अपने उन दोषों में, चाहे वे व्रतों में हो, चाहे नियमों में हो, या दिन भर की रात भर की चर्या में क्यों ना, जो भी दोष लगे हैं दोषों के प्रक्षालन के लिए पश्चाताप के भावों के साथ जो आलोचना निंदा गर्हा की जाती है उसे प्रतिक्रमण कहा जाता है। और आर्द्र रौद्र परिणामों का त्याग करते हुए सभी जीवों के प्रति दया करुणा के साथ जो कार्य किया जाता है वह सामायिक कहलाया जाता है। इसलिए इन दोनों आवश्यकों का पालन करते हुए, चाहे वह मुनिराज हो चाहे कोई श्रावक हो, उसका जो नियत क्रम है उस क्रम से ही कार्य करने की आवश्यकता होती है। क्योंकि माँ स्वाभाविक सी बात है, आप किसी बर्तन में कोई सामग्री रखना चाहते हो तो सबसे पहले आप उसे साफ करेंगे, पोंछेंगे और फिर उसके बाद उसमें कुछ सामग्री रखोगे। बिल्कुल प्रतिक्रमण सामायिक के विषय में भी हमें यही समझना होगा, जब तक प्रतिक्रमण करके जीव सामायिक में नहीं बैठेगा तब तक कहीं ना कहीं कुछ विकल्पों को लेकर ही वह सामायिक करेगा। जैसे बर्तन को साफ करने के बाद एक माँ उस बर्तन में वह स्वच्छ अच्छी सामग्री रखती है, ऐसे ही प्रत्येक श्रावक, प्रत्येक व्यक्ति, प्रत्येक मुनिराज को सबसे पहले वह प्रतिक्रमण करना ही आवश्यक है। प्रतिक्रमण के माध्यम से दिन भर में या रात भर में जो भी दोष लगे हैं व्रतों में, नियमों में, चर्या में, उसका प्रक्षालन करते हुए अपने आत्मा को शुद्ध किया जाता है और पुनः उस शुद्ध किए आत्मा का चिंतन करना, मनन करना, आदि कार्य उस सामायिक के माध्यम से आत्ररौद्र परिणामों को छोड़कर किया जाता है। इसलिए क्रम तो आगम में पूर्ण रूप से यही लिखा है कि पहले प्रतिक्रमण किया जाए और उसके उपरांत ही सामायिक करने का ही बोध किया गया है। क्वचित कदाचित किसी अपरिहार्य कारणों से क्रम का उल्लंघन हो रहा है तो उसके लिए भी प्रायश्चित लेने का प्रावधान हमारे आगम ग्रंथों में लिखा है। पर प्रावधान ये नहीं बनाया जाए कि ठीक है कोई बात नहीं, प्रायश्चित जब लेना ही है तो हम रोज़ ही बाद में करेंगे। ये अपरिहार्य कारणों में क्वचित कदाचित लेट हो जाए, कुछ असुविधा है, विषमता है, तो ये मर्यादा का उल्लंघन हो, अन्यथा क्रम यही होना चाहिए, पहले शुद्धि और फिर शुद्धता की प्राप्ति, पहले प्रतिक्रमण और फिर उस प्रतिक्रमण के बाद उस शुद्ध आत्मा के चिंतन के साथ सामायिक आदि ही करना चाहिए। यही आपके लिए सम्यक समाधान।
जय जिन बंधुओं, हम सभी लाभ ले रहे थे लोकप्रिय कार्यक्रम सम्यक समाधान का। प्रतिदिन यह कार्यक्रम पाँच बज के तेरह मिनट पे यूट्यूब चैनल सुप्रभ उवाच के माध्यम से प्रसारित होता है। मुनिषी सुप्रभ सागर जी का नाम सुप्रभ, वाणी का पर्यायवाची नाम उवाच, सुप्रभ उवाच यस यूट्यूब चैनल के माध्यम से मुनिश्री के प्रवचन एवं ये सम्यक समाधान प्रतिदिन प्रसारित होता है। आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि नोटिफिकेशन के द्वारा आप सब चीज़ों को अप टू डेट रह सकते हो। सम्यक समाधान यह कार्यक्रम प्रतिदिन ठीक चार बजे, प्रतिदिन ठीक चार बजे अपने aadinath TV channel के माध्यम से प्रसारित होता है। एक नया TV channel Adinath TV channel जिसके माध्यम से यह सम्यक समाधान का प्रसारण ठीक चार बजे होता है। आप सभी लोग घर बैठे टीवी के माध्यम से भी इस कार्यक्रम का लाभ लेते हुए अपने मन के उठने वाले विकल्पों का सम्यक समाधान प्राप्त कर सकते हैं। Eight seven zero seven five four double eight double one यह हमारा व्हाट्सएप का नंबर है। आप इस व्हाट्सएप के नंबर पे अपने विकल्प भेज सकते हैं एवं इस विकल्पों को एकत्रित करके मुनिषी तक पहुंचाया जाएगा और मुनिषी के मुखारविंद से हम सभी लोग उसका सम्यक समाधान प्राप्त करेंगे। अगर आप व्हाट्सएप से टाइप नहीं कर सकते हो तो एक कागज़ पेन पे अपना नाम, अपने शहर का नाम, अपना विकल्प लिख के उसकी फ़ोटो खींच के आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं एवं उस फ़ोटो को व्हाट्सएप के द्वारा हम तक पहुंचा दें एवं उसके माध्यम से आप अपने विकल्प हम तक पहुंचा सकते हो। Samyak dot samadhan at the rate Gmail dot com यह हमारी ईमेल की आईडी है। अगर आप ईमेल के माध्यम से आप अपने विकल्प भेजना चाहते हो, अपने ईमेल के माध्यम से अगर आप ज़्यादा उसको अपने विकल्पों को हम तक पहुंचाना चाहते हो तो हम आप अपने विकल्पों को आप जीमेल के माध्यम से सम्यक dot samadhan at the rate Gmail dot com इसके माध्यम से आप हमारे आपके विकल्प हमारे तक पहुंचा सकते हो। प्रतिदिन मुनिषी के प्रवचन दो बज के तीस मिनट पे aadinath TV channel के माध्यम से भी प्रसारित होते हैं। आप सभी लोग aadinath TV channel के माध्यम से भी मुनिषी के प्रवचन का लाभ ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही। ऐसे ही नावीन्यपूर्ण विकल्पों के साथ हम आप तक पहुंचते रहेंगे। तब तक आप देखते रहे सुप्रभ उवाच। आप सभी को जय जिनेन्द्र। मुनिषी के चरणों में कोटिशा नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे स्वर्गीय श्रीमान सेठ माणिकलाल उगरचंद शाह एवं स्वर्गीय श्रीमती विमल श्री माणिकलाल शाह की पुण्य स्मृति में पुत्र पुत्रवधू, पौत्र पौत्री, बेटी दामाद एवं समस्त शाह परिवार।